स्वागत है आपका अपना प्यारा सा यूट्यूब चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छा से चल रहा होगा। और मैं बार-बार एक ही बात कहता हूं आप लोगों को कि मेरे चैनल पर जो भी क्वेश्चन आते हैं, यदि आप नियोजित शिक्षक हैं और आपका सक्षमता परीक्षा जो होने वाला है उसके लिए भी यह प्रश्न है, और यदि आप जनवरी में सीटेट का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो भी उसके लिए यह प्रश्न है, या कोई और भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी यह एग्ज़ाम, यह क्वेश्चन जो है परफेक्ट है। इसलिए आप नए हैं इस चैनल पर, पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कीजिए। वीडियो अच्छा लगेगा तो एक लाइक करके प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए हम क्वेश्चन को शुरू करते हैं, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है कि गया में अवस्थित विष्णुपद मंदिर किसने बनवाया था? गया में अवस्थित विष्णुपद मंदिर किसने बनवाया था? ऑप्शन ए है रानी अहिल्याबाई ने, ऑप्शन बी है अजातशत्रु ने, ऑप्शन सी है अशोक ने और डी है जरासंध ने। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा क्योंकि रानी अहिल्याबाई ने गया में अवस्थित विष्णुपद मंदिर को बनवाया था। किसने बनवाया था भाई? रानी अहिल्याबाई ने बनवाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो। दो नंबर क्वेश्चन का आता है ककोलत प्रसिद्ध है। ककोलत प्रसिद्ध है भाई, ककोलत क्या है? यह एक जलप्रपात है। आखिर क्यों प्रसिद्ध है? तो जलप्रपात किसको बोलते हैं पहले ये जान लीजिए। जलप्रपात का मतलब ये हुआ कि पहाड़ पठार पर से, यानी काफ़ी ऊंचाई पर से जो पानी नीचे की तरफ गिरता है जिसको झरना बोलते हैं, लेकिन काफ़ी ऊंचाई से पानी जो गिरता है वही जलप्रपात कहलाता है। तो यह एक ककोलत जलप्रपात है जो प्रसिद्ध है। आखिर क्यों प्रसिद्ध है? तो वह ठंडा जल के लिए प्रसिद्ध है, क्योंकि कितना भी गर्मी क्यों नहीं पड़े, जा, जा कितना भी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ता हो, गर्मी के मौसम हो या कभी भी बहुत टेम्परेचर ज़्यादा हो, फिर भी वहाँ पर उसका जो है जल क्या होता है, काफ़ी ठंडा होता है। इसलिए ककोलत जलप्रपात प्रसिद्ध है। और बिहार का यह सबसे बड़ा यानी कि लंबा ये जलप्रपात है, ककोलत जलप्रपात। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठंडा जल के लिए। हमने बताया अभी कि कितना भी गर्मी क्यों नहीं पड़े लेकिन वहाँ का पानी ठंडा ही होता है, इसलिए ककोलत प्रसिद्ध है ठंडा जल के लिए, यानी ठंडे जल के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन। तीन नंबर क्वेश्चन कहता है, जरासंध का अखाड़ा अवस्थित है। जरासंध का अखाड़ा कहाँ पे अवस्थित है? जरासंध यह क्या है भाई, एक क्रूर शासक था, तो उसका अखाड़ा कहाँ पर है? तो राजगीर में है। ऑप्शन नंबर ए है राजगीर, तो ऑप्शन नंबर ए ही हो जाएगा इसका answer Rajgir. Option number A इसका सही आंसर हो जाएगा राजगीर। बी है नालंदा, सी है बोध गया, डी है वैशाली। तो इसमें से कहीं नहीं होगा, राजगीर होगा। राजगीर में जरासंध का अखाड़ा अवस्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number four. Four number question कहता है, गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान है, मतलब गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान कहाँ पर है? ऑप्शन ए है पटना, बी है आरा। भाई पटना आप देख करके पटना नहीं लगा दीजिएगा, पूरा ऑप्शन पहले पढ़िए। ऑप्शन ए है पटना, बी है आरा, सी है सासाराम, डी है पटना सिटी। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, Patna city. Option number D इसका सही आंसर होगा, क्योंकि पटना तो भाई एक जिला हो गया, लेकिन पटना सिटी पटना शहर हो गया, तो गुरु गोविंद सिंह का जन्म पटना सिटी है, यानी पटना शहर में हुआ था, इसलिए इसका option number D Patna city answer होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number five. Five number question कहता है, जिस मानचित्र में पर्वत, पहाड़, पठार, मैदान इत्यादि को दर्शाते हैं यानी दिखाते हैं, उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है थीमेटिक मानचित्र, ऑप्शन बी है भौतिक मानचित्र, ऑप्शन सी है राजनैतिक मानचित्र, ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई भी नहीं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। Option number B, option number B इसका सही आंसर होगा, भौतिक मानचित्र। जिस मानचित्र में पर्वत, पठार, पहाड़, मैदान इत्यादि को दर्शाते हैं उसे भौतिक मानचित्र कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number six. Six number question कहता है, मानचित्र में दक्षिण दिशा होती है। मानचित्र जो होता है उसमें दक्षिण दिशा किस तरफ होती है? ऑप्शन ए है दाईं ओर, ऑप्शन बी है बाईं ओर, सी है ऊपर की ओर, डी है नीचे की ओर। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए दाईं ओर। मानचित्र में दक्षिण दिशा होती है किधर? तो दाईं ओर होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात। सात नंबर क्वेश्चन कहता है, रबी फसलों के लिए मशहूर ताल क्षेत्र अवस्थित है कहाँ पे? तो ऑप्शन ए है तराई क्षेत्र में, ऑप्शन बी है पटना से पूरब, यही होगा ऑप्शन नंबर बी पटना से पूरब। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, पटना से पूरब। रबी फसलों के लिए मशहूर ताल क्षेत्र कहाँ पे है भाई? तो पटना से पूरब अवस्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ। आठ नंबर क्वेश्चन कहता है, प्रमुख दिशाएं हैं। प्रमुख दिशाएं कौन-कौन है? तो भाई आपको पता है ही कि पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण चार प्रमुख दिशाएं हैं, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number ए इसका राइट आंसर होगा चार। प्रमुख दिशाएं चार हैं, पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ। नौ नंबर क्वेश्चन कहता है कुल दिशाओं की संख्याएं कितनी है? कुल दिशाओं की संख्या कितनी है? तो भाई कुल दिशाओं की संख्या दस होती है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा दस। कुल दिशाओं की संख्या कितनी होती है? दस होती है। अब दस कौन कौन होता है? जैसे चार प्रमुख दिशाएं जो होती हैं, उत्तर, पूरब, दक्षिण और उत्तर पूरब, उसके बाद दक्षिण और क्या हो गया भाई, पश्चिम हो गया। तो इन दोनों के बीच बीच में जो क्या आता है, उन दोनों के बीच बीच में क्या आता है, जो दिशा होती है। जैसे मान लीजिए उत्तर और दक्षिण, फिर उसके बाद पूरब और पश्चिम। तो मान लीजिए यहाँ पर हम लेते हैं, ये तो चार हो गया, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, ये चार हो गया। लेकिन इन दोनों के बीच बीच में जैसे आपको ले लीजिए यहाँ पर पूरब और उत्तर के बीच में एक आ जाएगा, फिर उत्तर और पश्चिम के बीच में आ जाएगा, तो ऐसे ही मिला करके चार हो जाएगा। तो चार और चार मिल करके आठ हो जा रहा है और दो ठो बन जा रहा है, तो दो ठो हो गया एक सर के ऊपर और एक पैर के नीचे, यानी कुल मिलाकर के टोटल हो गया आपका दस ठो। कुल दिशाओं की संख्या कितनी है? दस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर क्वेश्चन कहता है बंगाल की खाड़ी भारत के किस दिशा में है? बंगाल की खाड़ी भारत के किस दिशा में है? तो बंगाल की खाड़ी भारत के दक्षिण पूर्व दिशा में है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा, दक्षिण पूर्व, दक्षिण पूर्व, ऑप्शन नंबर डी आंसर होगा। और ऐसे ही दिशा जो कुल जो है बताया गया था इससे पहले वाला क्वेश्चन में कि दस गो जो दिशा होता है, तो जिसमें से जैसे जब यहाँ पे आ गया दक्षिण पूर्व आ गया, तो ऐसे ही बाकी को भी वहाँ पे देखना था। तो इस तरह से चार आता है और बाकी चार ये जो है पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण और ऊपर नीचे टोटल मिलाकर दस होता है। यहाँ लेकिन है क्वेश्चन बंगाल की खाड़ी भारत के किस किस दिशा में है, तो दक्षिण पूर्व दिशा में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कहता है एक देशांतर से दूसरे देशांतर की दूरी तय करने में सूर्य को कितना समय लगता है? तो चार मिनट का समय लगता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए होगा चार मिनट। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, चार मिनट। एक देशांतर से दूसरे देशांतर की दूरी तय करने में सूर्य को चार मिनट का समय लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह। बारह नंबर क्वेश्चन कहता है कर्क रेखा है, कर्क रेखा क्या है? तो कर्क रेखा जो है मतलब कहाँ पे ये स्थित है कर्क रेखा। ऑप्शन ए है नब्बे डिग्री उत्तरी अक्षांश पर, ऑप्शन बी है तेईस पूर्णांक वन बाई टू डिग्री उत्तरी अक्षांश पर, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर। तो यही इसका सही आंसर होगा option number B. Option number B इसका सही आंसर होगा। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर कर्क रेखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह। तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा से पूरब जाने पर, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा से पूरब जाने पर क्या होता है? ऑप्शन ए है दिन रात में परिवर्तन होता है, यह नहीं होगा। ऑप्शन बी है एक तिथि घटा दी जाती है, यही होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, एक तिथि घटा दी जाती है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा से पूरब जाने पर एक तिथि घटा दी जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर क्वेश्चन कहता है राशियों की कुल संख्या कितनी है? राशियों की कुल संख्या, तो याद रखिएगा राशियों की कुल संख्या बारह होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। Option number B is the right answer. राशियों की कुल संख्या बारह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कहता है ग्रहों की कुल संख्या कितनी है, यानी ग्रह जो है उसकी कुल संख्या कितनी है। तो ग्रहों की कुल संख्या नौ है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। Option number B right answer होगा, ऑप्शन नंबर बी। ग्रहों की कुल संख्याएं कितनी हैं? तो नौ है। तो याद रखिए कि एक बात का यहाँ ध्यान देना पड़ेगा कि 2017 के बाद वैज्ञानिकों ने इसमें कुछ चेंजिंग किया था, तो वह क्या हो गया, आठ हो गया। नहीं, लेकिन उसका कंडीशन अलग है। आठ क्यों हो गया उसका कंडीशन अलग है, उस पर बाद में कभी चर्चा किया जाएगा। लेकिन आप याद रखिएगा कि ग्रहों की कुल संख्या कितनी है भाई, तो नौ है। ग्रहों की कुल संख्या नौ है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा नौ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह। सोलह नंबर क्वेश्चन कहता है सप्तर्षि कितने तारों का समूह है? सप्तर्षि कितने तारों का समूह है? तो सप्तर्षि का मतलब होता है सात। सप्तर्षि का मतलब ही होता है सात। तो ऑप्शन देख कर भी समझ में आ जाएगा कि ऑप्शन में सात है और सप्तर्षि का मतलब भी होता है सात। सप्तर्षि सात तारों का समूह है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, सप्तर्षि सात तारों का समूह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह। सत्रह नंबर क्वेश्चन कहता है समदीवा रात्रि होते हैं। समदीवा रात्रि, समदीवा रात्रि का मतलब ये हुआ, समदीवा का मतलब ये हुआ कि दिन और रात, समदीवा रात्रि का मतलब ये हुआ कि दिन और रात कब बराबर होता है? दिन और रात कब बराबर होता है? तो ऑप्शन ए है 22 जून एवं 21 सितंबर को, ऑप्शन बी है 21 मार्च एवं 21 जून को, ऑप्शन सी है 21 मार्च एवं 23 सितंबर को और ऑप्शन डी है 21 सितंबर एवं 21 दिसंबर को। तो इसका सही आंसर होगा option number C, option number C इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 21 मार्च तथा 23 सितंबर को समदिवा रात्रि होते हैं, यानी कि 21 मार्च और 23 सितंबर को दिन और रात बराबर होते हैं। समदिवा रात्रि का मतलब ही होता है दिन रात बराबर होना। तो 21 मार्च एवं 23 सितंबर इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। 18 नंबर क्वेश्चन कहता है सबसे बड़ा दिन होता है। सबसे बड़ा दिन, तो ये तो भाई आपको भी पता होगा कि सबसे बड़ा दिन 21 जून को होता है। सबसे बड़ा दिन कब होता है? 21 जून को होता है। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है 21 जून, इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 21 जून सबसे बड़ा दिन होता है 21 जून को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, 19 नंबर क्वेश्चन कहता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी है। पृथ्वी अपने अक्ष पर कितना डिग्री झुकी हुई है? ऑप्शन ए है साढ़े बत्तीस डिग्री यानी बत्तीस पूर्णांक one by two degree, option B है साढ़े तैंतीस डिग्री, ऑप्शन सी है सड़सठ पूर्णांक वन बाई टू डिग्री यानी सिक्सटी सेवन पूर्णांक one by two degree, option D है साढ़े तेईस डिग्री यानी तेईस पूर्णांक वन बाई टू डिग्री। तो इसका सही आंसर होगा option number D, option number D is the right answer, तेईस पूर्णांक वन बाई टू डिग्री यानी साढ़े तेईस डिग्री। पृथ्वी अपने अक्ष पर झुकी है कितना डिग्री पर? तो साढ़े तेईस डिग्री पर झुकी हुई है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। 20 नंबर क्वेश्चन देखने से पहले मैं आपको फिर से एक बार याद दिलाना चाहूँगा कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या आप भूल गए हैं सब्सक्राइब करना, तो प्लीज़ इसको स-, जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे प्रेस भी कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। इसलिए प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करिए। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करके प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन है कि शीतोष्ण कटिबंध में, शीतोष्ण कटिबंध में क्या, तो ऑप्शन ए है बहुत गर्मी पड़ती है, ऑप्शन बी है कम गर्मी पड़ती है, ऑप्शन सी है बहुत बरसात होती है, ऑप्शन डी है अधिक ठंड एवं कम गर्मी पड़ती है। तो इसका सही आंसर होगा option number D, option number D is the right answer. अधिक ठंड एवं कम गर्मी पड़ती है, शीतोष्ण कटिबंध में अधिक ठंड एवं कम गर्मी पड़ती है। चलिए आज का सेट समाप्त होता है और वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।